नमस्कार, सिटी पोस्ट के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं shrikant pratyush. सबसे पहले नए साल की आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। पुराने साल का आज आखिरी रात है और कल से नए साल का आगाज हो जाएगा। आज से वर्ष 2020 यानी नए साल की शुरुआत हो गई है। हम कहेंगे बुधवार से हर खबरिया चैनलों पर, अखबारों में पिछले एक साल की प्रमुख घटनाएं लगातार छप रही हैं। पिछले एक साल में कौन-कौन सी बड़ी घटनाएं हुई, दुर्घटनाएं हुई, क्या-क्या बदलाव हुआ, सबकी समीक्षा हो रही है। लेकिन जिस क्षेत्र में सबसे ज्यादा बदलाव हुआ वह क्षेत्र है मीडिया का। लेकिन आज कोई भी इसकी चर्चा नहीं कर रहा। मीडिया की भूमिका, मीडिया का चरित्र और मीडिया का कारोबार का स्वरूप कितना बदला है, इसके ऊपर न तो कोई लिख रहा है और न कोई कुछ बोल रहा है। लिखे और बोले भी कैसे? कौन दूध का धुला हुआ है? कोई विरोध में तो कोई समर्थन में, हर कोई मीडिया के मंच का जबरदस्त दुरुपयोग कर रहा है। मीडिया का स्वरूप इतना बदल गया है, मीडिया का चरित्र ऐसा हो चुका है कि उसकी विश्वसनीयता ही खतरे में नहीं पड़ी है, बल्कि पूरी तरह से खत्म हो चे-, हो चुकी है। मीडिया प्रमुख रूप से दो भागों में बट गया है, एक मोदी समर्थन तो दूसरा मोदी विरोध। सच्चा, निर्भीक, संतुलित, अ, जो स्वरूप होता है, तटस्थता मीडिया का चरित्र होना चाहिए, शायद ही कहीं बिरले देखने को मिलता है। सबसे बड़ी चिंता की बात, अ, इस बात को लेकर होनी चाहिए कि देश की जनता भी बदल गई है। वह या तो मोदी समर्थन या मोदी के विरोध को ही असली पत्रकारिता मान बैठी है। अगर कोई मोदी के पक्ष में बोलता है तो जो मोदी विरोधी हैं कमेंट में जाकर ऐसे ऐसे कमेंट लिखते हैं, भद्दी गालियां दे, देने लगते हैं। यानी, अ, कोई मोदी के विरोध में लिखेगा तो भी मोदी के समर्थक गालियां देंगे। यानी कोई निष्पक्ष पत्रकारिता देखना भी नहीं चाह रहा है। सबको अपने मन की बात चाहिए, यानी पत्रकार वही बोले जो उसको अच्छा लगता है, जो वो चाहता है। तो जहां जनता का चरित्र बदल जाएगा वहां पत्रकारिता तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। जनता भी आज उस मीडिया की तलाश बिल्कुल नहीं कर रही है या फिर उस मीडिया मंच को फॉलो नहीं कर रही है जो सच्चा है, निर्भीक है और तटस्थ है। ये लोकतंत्र के लिए सबसे बड़ा खतरा है। मीडिया में जो बदलाव का दौर चल रहा था उसकी भयानक तस्वीर 2019 में सामने आ चुका है। भारतीय मीडिया की दिशा और दशा दोनों बिल्कुल साफ दिखने लगी है। मीडिया में इस बदलाव की वजह समझने के लिए ये जान लेना बहुत जरूरी है कि आर्थिक मंदी के खतरनाक दौर से गुजर रहे अपने देश में करीब 11% की दर से मीडिया इंडस्ट्री का विकास हो रहा है। मीडिया इंडस्ट्री अब 1 लाख करोड़ से ज्यादा की हो गई है। संभावना है कि साल 2024 तक ये 3 लाख करोड़ का आंकड़ा पार कर जाएगी। यानी मीडिया अब कारपोरेट घरानों का सबसे मुनाफे वाला कारोबार बन गया है।
पत्र पत्रिकाओं की संख्या एक लाख पंद्रह हजार से ऊपर हो गई है। टीवी चैनल 900 तक पहुंचने वाले हैं। एफएम रेडियो का जाल पूरे देश में बिछ गया है। डिजिटल मीडिया का विकास का दर सबसे अधिक है। सबसे बड़ा सवाल, आर्थिक मंदी के दौर से गुजर रहे देश में मीडिया इंडस्ट्री के उत्थान का राज क्या है? क्या मीडिया के चरित्र और भूमिका में आने वाले बदलाव का प्रमुख कारण यही है, या फिर यह तेजी इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि हमारा मीडिया एक लोकतांत्रिक देश में अपनी असली भूमिका का निर्वहन करने की बजाय महज एक सबसे ज्यादा मुनाफे वाला कारोबार बनकर रह गया है, या कारपोरेट घरानों का मुनाफे का सबसे बड़ा औजार बन गया है। गुजरे साल ने मीडिया व्यावसायिक चरित्र, उसके इरादों और सर, सरोकारों को उजागर कर दिया है। तो कई सवाल आपके जहन में उठ रहे होंगे। अपने देश में ये साल आम चुनाव का था, आपको पता है। हर चुनाव मीडिया के लिए लाभकारी और परिवर्तनकारी होते हैं, लेकिन इस बार तो ऐसा परिवर्तन मीडिया के चरित्र में और भूमिका में दिखा है कि मीडिया का मतलब ही बदल गया है। पुलवामा में हुआ आतंकवादी हमला, बालाकोट पर वायुसेना की सर्जिकल स्ट्राइक और फिर अभिनंदन की रिहाई के मामले ने केवल चुनाव का एजेंडा पूरी तरह से बदल दिया। और चुनाव का एजेंडा ही नहीं बदला, बल्कि इससे राजनीति का नैरेटिव भी बदल गया। जिस सरकार की वापसी को लेकर संदेह जाहिर किए जा रहे थे, उसकी जीत को इसने सुनिश्चित कर दिया। पुलवामा के बाद देश में राष्ट्र उन्माद की एक लहर पैदा की गई। इसमें राजनीति का योगदान तो था ही, मगर मीडिया की भूमिका भी बहुत ज्यादा थी। उसने सत्ताधारी दल की जरूरत के अनुरूप चुनावी एजेंडा तय करने में बड़ी भूमिका निभाई। सच तो ये है कि मीडिया इस बार सत्तारूढ़ दल और विपक्ष का प्रवक्ता बन गया। ये दिगर बात है कि विपक्ष का प्रवक्ता बना मीडिया कमजोर साबित हुआ, अकेला साबित हुआ और मोदी का प्रवक्ता बना मीडिया विपक्ष को कटघरे में खड़ा करने में और सत्ता पक्ष के अनुकूल माहौल पैदा करने में सफल रहा। नतीजा बीजेपी और उसके सहयोगी दलों की अभूतपूर्व जीत के रूप में सबके सामने है। मोदी की जीत के साथ ही उस उग्र राष्ट्रवाद को नए पंख लग गए। मीडिया भी उसके सहारे उड़ने लगा। तमाम मीडिया संस्थान अति राष्ट्रवाद का झंडा उठाकर भागने लगे। इसका मतलब ही था कि बीजेपी का अंध समर्थन और उसके विरोधियों का अंध विरोध। अब हमारे सामने प्रश्न पूछने वाला, जवाबदेही तय करने वाला और आलोचना करने वाला मीडिया नहीं था, बल्कि कीर्तन करने वाला भक्त मीडिया था, या फिर आंख बंद कर सरकार के हर कदम का विरोध करने वाला मीडिया था।
दोबारा सत्ता में आने के आत्मविश्वास से भरी सरकार ने मीडिया पर अपना नियंत्रण और भी बढ़ाना शुरू कर दिया है। नतीजतन जो थोड़ी बहुत आज़ादी चुनाव के पहले मीडिया में दिखलाई दे रही थी, वह भी गायब हो गई है। सरकार का एजेंडा मीडिया का एजेंडा हो गया है। वह सरकार की प्रोपेगेंडा मशीनरी की तरह काम करने लगा है। सरकार के प्रति इस बढ़ती वफादारी का असर बार बार दिख रहा है। टीवी अखबारों का कंटेंट मुसलमान और पाकिस्तान तक सीमित हो गए हैं। अर्थव्यवस्था पर गहराते संकट की खबरें हाशिए पर धकेल दी गई हैं। सरकार की नाकामियों पर बात करने का तो रिवाज ही खत्म हो गया है। न्यूज़ चैनलों पर होने वाली 90 प्रतिशत चर्चाएँ हिंदू मुस्लिम पर होने लगी हैं। उनमें घूम फिर कर सांप्रदायिक उन्माद को हवा देने वाली नफरत और हिंसा में सनी झड़पों के दृश्य रचे जाने लगे हैं। सांप्रदायिक ध्रुवीकरण के एजेंडे से लैस सरकार उन्हें इसके लिए मुद्दे उपलब्ध करवाती रही पिछले साल। वह तीन तलाक, धारा 370, अयोध्या विवाद और नागरिकता संशोधन जैसे मुद्दे एक एक करके सामने लाती रही और मीडिया उन्हें उसकी इच्छा के अनुरूप पैकेज बनाकर लोगों के सामने परोसता रहा। गौ रक्षा और मॉब लिंचिंग जैसी मसले तो पहले से ही थे। इतिहास और पहले से चले आ रहे स्टीरियोटाइप्स का भी इस्तेमाल इसके लिए किया गया, यानी इतिहास को भी नहीं छोड़ा गया। यही कारण है कि आज लोग विदेशी मीडिया का रुख करने लगे हैं। भारत के लोगों को भारतीय मीडिया की तुलना में विदेशी मीडिया सबसे ज़्यादा भरोसेमंद लगने लगा है। विदेशी चैनल और पत्र पत्रिकाएँ अधिक विश्वसनीय लगने लगे हैं। उन्हें लगने लगा है कि अघोषित आपातकाल से गुजर रहा भारतीय मीडिया सच नहीं बताएगा, सच नहीं दिखाएगा। इसके लिए तो उन्हें या तो बीबीसी, द गार्डियन और वाशिंगटन पोस्ट की मदद लेनी पड़ेगी। इस तरह साल के अंत तक मीडिया का चरित्र पूरी तरह से बदल चुका था। विचारों की विविधता और बहुलता खत्म हो गई है। मतभेदों को अपराध बना दिया गया है। हेट न्यूज, हेट कंटेंट अखबारों के पन्नों से लेकर टीवी स्क्रीन तक छाए हुए हैं। नए मीडिया की कमान बाजारवादी, राष्ट्रवादी, श्रवणवादी पत्रकारों के हाथों में जा चुकी है। दलित आदिवासियों की चिंताएँ उसके दायरे से बाहर हो चुकी है। मानवाधिकार कार्यकर्ता, स्वयंसेवी संगठनों से जुड़े लोग, वामपंथी और उग्रवादी भी उसके लिए खलनायक बन गए हैं। वह उन्हें भी कभी टुकड़े टुकड़े गैंग की संज्ञा देता है तो कभी अर्बन नक्सलाइट बताता है। हमने आज के पहले, मुझे लगता है कि मैं तीस साल से पत्रकारिता में हूँ, आज के पहले ये शब्द हमने नहीं सुने थे कि अर्बन नक्सलाइट क्या होता है, टुकड़े टुकड़े गैंग क्या होता है। लेकिन आज हर नेता की जुबान पर और हर मीडिया चैनलों पर यही शब्द आपको सुनाई देगा।
इनका चरित्र हनन करना और जनता की निगाहों में उन्हें देशद्रोही बनाना उसके अघोषित लक्ष्यों में से लगता है एक बन गया है। ऐसा नहीं है कि मीडिया का यह स्वरूप उसकी सहमति या इच्छा से निर्मित हुआ है या जबरन हुआ है। ये सही है कि मीडिया में इनके प्रति स्वाभाविक रुझान है, बीजेपी की जो सरकार है उसके प्रति स्वाभाविक रुझान है, ऐसा उसकी आंतरिक संरचना की वजह से भी है। वह सत्ता उच्च मध्यम वर्ग और अपर कास्ट की ओर पहले से झुका हुआ है, मगर इसके लिए सरकार ने हर हथकंडा अपनाया है। सरकार ने कभी संकेतों में तो कभी बाकायदा एडवाइजरी और चेतावनियां देकर मीडिया को कंट्रोल किया है। उसने कई बड़े बड़े अखबारों के विज्ञापन रोककर मीडिया जगत में भय पैदा करने की कोशिश की है। उसकी भ्रिकुटियां तनी देखकर कई संपादकों और पत्रकारों की संस्थानों ने नौकरियां ले ली हैं। उसने भय का ऐसा माहौल बनाया है कि मीडिया घुटने के बल आ गिरा है। मीडिया का नया चित्र दूसरे माध्यमों से जैसे सोशल मीडिया के प्रभाव दबाव से भी बना। सोशल मीडिया में अंतरंजित टिप्पणियां और भड़काऊ कंटेंट की सफलता ने उसे भी ललचाया और वह भी उसके जैसा बनने लगा है। लेकिन इस मीडिया पर सरकार और सत्तारूढ़ दल का जोर काम कर रहा था। फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर और यूट्यूब में जो कंटेंट पैदा हो रहा है वह कई तरह के अविश्वसनीय स्रोतों से भी आ रहा है, जिसमें राजनीतिक दलों के IT cell भी शामिल हैं, ट्रोलर भी हैं और बाजार की ताकतें भी हैं। इसलिए फेक न्यूज का असर उस पर भी दिखलाई देने लगा है। मीडिया इंडस्ट्री में आ रहे बदलाव भी बड़ी वजहों में से एक हैं। एक तो तकनीक मीडिया यूजर्स के व्यवहार में व्यापक बदलाव लाई है। स्मार्टफोन अब खबरें और दूसरे कंटेंट देखने का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म बन गया है और उसकी अपनी सीमाएं भी हैं। इस प्लेटफॉर्म के हिसाब से कंटेंट तैयार करना और दूसरों से होड़ लेना बहुत बड़ी चुनौती है। मीडिया में बड़ी पूंजी वाले कारपोरेट का बढ़ता वर्चस्व भी उसकी स्वतंत्रता को खत्म कर रहा है। कारपोरेट अपने स्वार्थों के लिए मीडिया को हथियार की तरह इस्तेमाल कर रहा है और इस क्रम में उन्होंने सत्ता में गठजोड़ कर एक नया चरित्र मीडिया का सामने लाया है। ये प्रवृत्ति इस साल और भी बढ़ी है। जाहिर है कि पहले बाजार और उसके द्वारा पैदा की गई प्रतिस्पर्धा ने पत्रकारिता को मूलभूत उद्देश्यों और आचरण संहिता से भटका दिया था, मगर अब वह भटका नहीं है, उसने घर ही बदल लिया है। और दुर्भाग्य ये है कि लोगों ने आचरण संहिता की बात करना लगभग छोड़ दिया है। आत्मनियमन के उपाय पूरी तरह नाकाम होने के बाद अब जबकि मीडिया को रेगुलेट करने के लिए किसी स्वतंत्र नियामक संस्था की जरूरत महसूस हो रही है, तो कोई सुगबुगाहट ही नहीं दिख रही है। इसके उलट दुनिया भर में, खासतौर पर यूरोप में, सोशल मीडिया प्रदान करने वाली कंपनियों को कसने का काम शुरू हो गया है। अधिकांश देश कड़े नियमन की तरफ बढ़ रहे हैं। भारत में इस दिशा में जो कुछ किया जा रहा है उसका मकसद कुछ और ही है। मीडिया को आचरण संहिता का पालन करने के लिए मजबूर करने के बजाय प्रतिरोध को दबाने की मंशा ज्यादा है। तो पिछले तीस साल से पत्रकारिता में हूँ और जो बदलाव पिछले पाँच साल में मीडिया में आया है वो अद्भुत है, बिल्कुल अविश्वसनीय है। और मुझे लगता है कि अब मीडिया भरोसेमंद नहीं रहा, बल्कि मीडिया सबके निशाने पर है। या तो मीडिया मोदी के पक्ष में खड़ा है या मीडिया मोदी के विरोध में खड़ा है। कोई ऐसा मीडिया नज़र ही नहीं आ रहा है जो तटस्थ हो, जो निर्भीक हो, जो सही खबरें दें। अगर ऐसे कुछ मीडिया वाले हैं भी तो उनका प्लेटफॉर्म बहुत बड़ा नहीं है, बहुत छोटा है और कारपोरेट से वो मुकाबला नहीं कर पा रहे हैं। City Post आपको भरोसा दिलाता है कि हम पत्रकारिता का जो मूल स्वरूप है, जो आचरण है, जो सिद्धांत है, उससे भटकेंगे नहीं और हमेशा आपको सही खबर दिखाते रहेंगे। इसलिए हम खुद अपनी निंदा कर रहे हैं कि हम भी दूध के धुले हुए नहीं हैं, हम भी कहीं ना कहीं से प्रभावित होते हैं, लेकिन वो ज़्यादा प्रभाव न हो और उस प्रभाव में ज़्यादा हम बह न जाएं और अब मूलभूत जो सिद्धांत है मीडिया का उससे अलग न हट जाएं, इस बात का जरूर हम ध्यान रखते हैं और आगे भी रखेंगे। आपको भरोसा और विश्वास दिलाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि निष्पक्ष तटस्थ मीडिया मीडिया का विकास हो तो आपको आगे आना पड़ेगा, ऐसे मीडिया को फॉलो करना पड़ेगा जो आपको लगता है कि तटस्थ है, निर्भीक है और सच्ची खबरें दिखाता है। जब तक आप अपने मन पसंद बातें सुनना चाहेंगे, जब तक आप अपने विरोध, अपनी कमी और खामियों को सुनने के लिए तैयार नहीं होंगे और अपने मन की बात नहीं कहने वाले मीडिया मंचों के खिलाफ आप अभियान चलाएंगे, तब तक आप उम्मीद नहीं कर सकते हैं कि आपको कोई निष्पक्ष मीडिया खबर दे पाएगा या आपको निष्पक्ष खबर देने के लिए कोई मीडिया आगे आ पाएगा। आपका सहयोग समर्थन लगता है City Post को मिल रहा है, ये आगे भी बने रहना चाहिए। नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं।